है इस प्रणों को सॉल करते हैं क्वेशन क्या कहता है mean value of 20 observation was found to be 75 but later on it was detected that 97 was misread as 79 the current mean is क्या कहरा है क्वेशन में कि 10 observations की जो mean है वो है 75 लेकिन बाद में यह पता चलता है कि जो 97 है उसको गलती से क्या पढ़ लिया गया 79 पढ़के add कर दिया गया ठीक है तो हमसे पूछा correct mean बताओ जो correct mean correct number है यह correct observation है वो क्या है 97 है लेकिन उसको गलती से क्या ले लिया गया था 79 ले लिया गया था इन दोनों में कौन सा बड़ा है 97 बड़ा है it means कि अगर हम अब जो 97 value जो include करेंगे उसकी वजह से हमारा observe mean जो है क्या होने वाला है increase होने वाला है माइनस कर लिजे 97 में से 79 माइनस करेंगे तो 17 आएगा 17 में से 9 जिया तो कितना value आई 8 यहां पर कितना बचेगा 8 बचेगा उसमें से 7 किया तो कितना आगे 18 आगे 18 जो है क्या है 18 से यह average जो है यह mean जो है वह increase कर जाएगा लेकिन 18 से direct तो हो नहीं सकता इसलिए हमें 18 का को बाटना पड़ेगा 20 observations में वह कितना हो जाएगा 18 by 20 that is equal to 1.8 by 2 means यह हो जाएगा 0.9 0.9 हो गया 0.9 से क्या होने वाली है यह value हमारी average increase mean increase करने वाला है तो हमारा original mean कितना था 75 अब उसमें 0.9 add हो जाएगा तो हमेरे mean क्या जाएगा 75.9 option 3 इस question का सही answer है जाएगा I